मध्य प्रदेश में कई सरकारे आई और कई गई लेकिन आज भी छेत्र की मुल्भू सुईधाओं से लोग वंची थे कई शेत्रों में विकास कोसो दूर नजर आता है तो कई शहरों में बधाल सडकों पर रोना आता है मामला वीदिशा जिले की लटेरी का है जहां करीब 6 साल से बधाल सडकों से जूज रहे लोग प्रशासन को जगाने की कोशिस कर रहे हैं लेकिन प्रशासन है कि कुम्ब करण की नीन सोया हुआ है। शहर की मुख्य सडक में बने गड़ों और महलों में बनी बदहाल सडकों को लेकर आए दिन शासन प्रशासन को किसी न किसी बहाने जगाने की कोशित कर रहे हैं। लेकिन शासन प्रसासन ही कि इस और कोई ध्यान नहीं दे रहा है। शेत्र के लोगों ने इस बदहाल सड़क से परिशान होकर गड़ों में पेर लगा कर अपना विरोध दर्ज कराया है। इससे पहले भी शेत्र के लोगों द्वारा ग्यापन आवेदन एवन धर्ना प्रदर्शन कर अपना विरोध जताया जा चुका है। यहां के नेता सिर्फ सरकार बनाने और गिराने पर तुले हुए हैं। वही शेत्र के विकास पर यहां के नेताओं और जन प्रतिनिदियों की कोई रूची नहीं है और इसी का नतीजा यहां आज जनता को भुगतना पड़ रहा है। विदिशा से आसिस सहले की रिपोर्ट जो लेता बेशना हो चुके हैं उनके जो बिबाद दिनिमें ना है। इस रोट यह बताया गया है कि डीपी आर इसका एक करोण उपाया आया था और वो एक राट उपय अभी आज मारे पास रखा हुआ है। अबीतर इसका टेंजर क्यों लेगा है। क्या हुआ है कि यह जो डीपीया आया था वो डीपीया कारवार वापस हो जाता है। इस उत देश, इसके कारवा आप ऑजनाता है यह एक करोड से इसका निर्मार तही हुआ है। तो यह कुरता है गलत है। एक करोड से भी निर्मार हो जाता। करोड से निर्मार हो जाता है और जो सेह से राज होने उनी बहुत फिनिसिंग बचती उसके जेसासन के पास 15 पर चाहए जाता रास यह रुस्ता कर देए जते होटा है ज्सके आखाया नाटिया कोई भी अधिकारई आता है यहां के पिसे दो नेता है प्रOS कि करा सबस्क्राइब करें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिन सबस्क्राइब करें लेल